नमस्कार दोस्तों मैं विशिद्धान्त ओलंपिक एश्ड़ी में आपका बहुत भुश्वागत है दोस्तों ग्रामीड समाज और परिवेश का यह हमारा पहला लेक्चर है और आपको पता होगा कि यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल इसके बहुत सारे सेलबस के साथ में आ तो मैं आपको पहली बात कंफर्म कर दूँ कि आपको सारे सब्जेक्ट का जो वेटेश है इसको साथ मिलेके चलना है कि ऐसा नहों कि आप सिर्फ एक को पढ़ो और यह आपका छूट जाए ठीक है तो आप ध्यान दीजेगा कि सारे सब्जेक्ट को बैलेंस फॉर्म में ले लेक्टर है ग्रामीड समाज और परिविश का विकाश का जैसा कि आप समझ सकते हैं और इस लेक्टर में हम इसके सेल्बस के वारे में डिसकसन करेंगे में इसमें क्या क्या पूछा जा सकता है देखिए अगर आपको मैं बता दू अगर आप सौल टाइम में इस टॉपिक क पढ़ लेंगे तब ही आपके 10 माक्स आजाएंगे जैसा कि इसमें जो बहुमी 25 भूमापन और 25 करके हैं यह आप पढ़ सकते हैं इसके बाद में बहुमी से संबंधित संबंधित तस्तावेज खसरा खतोनी गिरदावरी जमाबंदी है इसको भी आप पढ़ सकते हैं इसके मैंने पेडियाफ नोट्स प्रवाइड करा रखा है तो आप जाके टिलिग्राम पर भी सकते हैं इसके बाद में आप यह भारत की जंगर्णा और उत्रप्रदिस की जंगर्णा दोनों को कंपेर करके पढ़ लीजेगा और रही बात एक चीज और यहां पर दिया गया है यह करसी दता यह जग्या है क्या से यौपी का पेपर है लेकपाल का पेपर है और न dimin को यूजनों के भारे में तो आपस ये टॉपिक चूटने पढ़ाए एक नमबर या दो नमबर का यह 100% आना ही आना है ठीक है इसके बाद में हम बहुत सारे और पटवारी एक्चुल में है क्या इसकी थोड़ी से हिस्ट्री समझ लेते हैं कि एक्चुल में निकल के सामने आया कहां से देखिए अगर आप इसकी हिस्ट्री के बारे में जाएंगे तो यह सेरसा सूरी का सासनकाल था वहां पर यह इंट्रोड्यूस हुआ था ठीक है इसके बाद में सेरसा सूरी के सासनकाल में यह किसके द्वारा किया जा रहा था यह पद यह थे टोडरमल ठीक है टोडरमल के द् यह टोडर मल के थ्रू हैंडर के जा रहा था मतलब वह लेकपाल थे आप बोल सकते हो ठीक है उस टाइम के और इसका जो पद विस्तार है थोड़ा सा इसमें जो काम हो गया रहा है उसको बढ़ाया गया चीजों को डिटेल में किया गया है ना यह सब किसके टाइम पर किया गय गुदाब गुदाब यह है और बी दोनों जैसा कि आप कई एक्जाम में पढ़ा इस चीज को तो कोडिंग करके देता है तो डिफिनीशन आप थोड़ा सा देख रहे होंगा डिफिनीशन के बारे में बट हाँ थोड़ा सा जान लेजे कि यह गाउं अस्तर का अधिकारी हो होता है आप यह समझ लेजेंस इसके बाद में इसका उल्लेख के अनतरगत से कि कंस थाके? होता है यह इसके माध्यम से होता है वा नियमारी के इंतरगत के जाती है ठीक है अच्छा कभी कभी पूछ लेता है कि लेकपाल का ट्रांसफर कोन नहीं अब लेकपाल का पेपर है तो इस में कही नहीं सब्दावलियां डेता है कि आप को शाइद वो चीज है अगर इंग्लिस में translate करके देगा तो आप समझ जाओगे लेकिन वहां पर परगना अधिकारी करके दिया था तो बहुत सारे बच्चे confused हो गए थे वहां पर ठीक है तो दोनों चीज़ाना आपके लिए जरूरी है परगना अधिकारी और SDM दोनों ठीक है SDM कोन होते हैं जो उपजिला दिकारी होते हैं उनको हम SDM बोलते हैं ठीक है सब डिस्ट्रिक मजिस्ट्रेट ओके सो थोड़ा सा इधर देख लेते हैं और क्या है क्या नहीं इसके बारे में अच्छा लेकपाल का पहले नाम पटवारी हुआ करता था ठीक है पटवारी इनका पहले नाम करता था अजीब से हैं तो इसके बाद में इनको चेंग कर के बाद में 1952 में लेकपाल कर दिए गया था पहले पlles फशल का ग्राम कितने लोग के पास कितना खेट है और फसल में उस खेट में कितनी खसल हुगाई आ vener रही है कौन सी फसल बोज़़ इस जब घस्ति बहुत सारे सब्द ऐसे हैं जो आपको शायद अजीव से लगेंगे तो जब मैं लेकपाल की शब्दावली पढ़ाऊंगा तो वह लेक्चर आप जरूर अटेंड कर लेजगा क्योंकि जहां से भी आपने पढ़ा है अगर आपने लेकपाल के शब्दावली नहीं पढ़ी है म तो आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा हिस्ट्री जाने के कोशिश करते हैं कि यह कहां से निकल के सामने आया और इसकी जरूरत क्यों पड़ी ठीक है तो पहले भारती संदर में हम ग्राम विकास देखते हैं ठीक है जैसा कि आपको पता है कि स्टार्टिंग में ग्राम बना जो फस्ट डिविजन है यह स्टंत्रता के पूर्व ग्रामीर समाज यानि कि वैदिक काल से लेके 1947 तक बहुत पुराने से लेके 1947 तक अब इसका मतलब यह नहीं कि वैदिक काल से आपको 1947 तक अई तिहास दना कुछ नहीं जस्ट आपको थोड़ी छोड़ी ते जाननी होंग जो इंपोर्टन चीजें उसको मैं बता दूंगा ठीक है इसके बाद में जो भी है वो स्वतंत्र येतर यानि कि स्वतंत्रता के बाद में जो चीजें आई और कैसे कैसे गठन हुआ कई संस्थाओं का इसके अंतरगत तो उसको हम देखेंगे यानि कि 1947 के बाद से लेके तो पार्ट है इसे नहीं बोलके आप पॉइंट नंबर ए मान के जलिए ये पॉइंट नंबर एपलम देखते है ठीक है तो ग्राम शब्द का जो लेक मिलता है ये वैदिक काल में ही मिल जाता है ग्राम शब्द बहुत पुराना है आज का नहीं है वेदों में इसकी चर्च होई थी आप सोब सकते हो कि एकला के पुराना शब्द है इसको बोलते घंप नहीं तहीं अचा कघर्मणी का जो का जो जासकर वह कढ Lux यो करो बहुत सारा चीज़े आजकल जो आठोनीक टाइम में है तो पहले नहीं थी, पहले के टाइम में ग्रमडी था वो एक तरह से जो चोड़ रुढूब करते थे और बहुत सारे गाउं में आपने घाउं के रख्छा करना और ग्राम समाज में आपने अर्ग इस जाता था जो जिलका experience हुआ करता था तो उन लोगों को appointment करके गरमडी बना दिया जाता था और वही गाओं के सारे समस्याओं को समस्याओं का शमाधान करते थे इसके बाद में जो mcdonald हैं इनके अनुसार जो है ये पद कभी वनसानुगत कभी नामित या नर्वाचित तीनों हुआ करता था जैसा कि आपको पता है कि अभी थोड़ा से क्या करते हैं हम लोग अध्यन करते हैं पुरानी चीज़ों का तो उसमें mcdonald जो तो आपको जस्ट इतना ही पढ़ना है इसके बाद में मध्यकाल आता है मध्यकाल में देखिए जो नहरू थे इनके अनुसार ग्राम पंचायत तब भी बनी रही मध्यकाल मतलब यह जो तुर्क अटाइक हुआ था मुस्लिम अटाइक हुआ था दिल्ली सल्तनत थी उस पर नहरू ने बोला कि यह क्राम पंचायत तबी तीव लेकिन बहुत सारे अच्रों करते हैं लेकिन जो ग्राम पंचायत का विकास जूझे गया था क्योंकि उस टाइम पर जमिधारी प्लस उनकी जो अन्य प्रताइं थी वह चीजे चल रहे थी वह अपने इसाब से अधिकारी को नियुक्त करते थे ठीक है लेकिन जो ग्राम पंचायत का पद है यह थोड़ा चीड हो गया था ठीक है इसके बाद में आगे देखते है लाड रिपन ने क्या किया अच्छा लाड रिपन को अस्थानिये स्वसासन का जन्मदाता माना जाता है दोस्तों इसमें में बहुत ही इंपोर्टेंट जो एकदम से कुष्चन पूछा जाएक एक उसको लिया है तो अगर मैं यहां पर डीटेल में सारी चीज़ों को समझा जाएंगी उसको मैं यहां पर include कर रहा हूं तो कहीं कहीं आपको one linear जैसा भी देखने को मिल सकता है तो आप लोग इसको यह मसोचे कि इसार एक्स्प्लेंट करेंगे तो वीडियो सेशन एक घंटे का होगा डिड़ घंटे का होगा कोई मतलब नहीं इस चीज़ का ठीक हम सि चीजों को explain करेंगे तो फिर प्लाइद करनी नहीं है हमें जस्त सौ टाइम में कम टाइम में सारी चीज़ों पर कबांड़ तो अस्थानीए स्वाशासन का जिद्ध मता था वो लाड्रीपन है इंपोर्टन कोईशिन है को सकता है इसलिए आप इसको मैं में भिठा लिजे अस्थानिय श्वशासन लाड रिपन ठीक है आगे देखते हैं राज्य के नीद नीदेशक सिध्धान्द के तक्तों के अंतरगत अनुचे चालिस में ग्राम पंचायदों का उलेख है अनुचे चालिस में ग्राम पंचायद का उलेख है किसके अंतरगत राज्य के नीद सब्सक्राइब कर रहे थे और ग्राम पंचायद जो ब्यवस्ता थी उसको उसने द्यान दे रहे थे तो इसलिए यह काफी ज़्यादा चेड़ होती है जा रहे थी हाला कि हिंदू के शासनकाल में यह काफी ज्यादा वेकशित हुई इसका जो एक्जामपल यह शिवा जी का सा उस्ट प्रधान किस सासन के फिस सासा के अंतरगत आता है तो आपको लगाना है असर प्रधान जो ये शिवाजी के द्वारा चला गया था सदाता एक इस我 ग्राम प्रधान थे उनीको पाटिल यह कैसे हुआ करता था क्या चीज्राइए क्यों उसके हैं एधांज्चे तो आंध्या से जो इंडिया का उंद्धिर खृता था 5 जो पूरा का पूरा पावर था ये गवर्नर जनरल के हाथ में दे दिया गया लेकिन गवर्नर जनरल के हाथ में पूरा पावर और इतना बड़ा देश इतना जैदा वर्क लोड पड़ गया वर्क प्रेसर होने की वज़ा से लाड कार्णवालिस ने 1793 में कार्णवालिस कोड क यह दोनर्फ awakened को a सथापना की कब कार्णवालिस कोड केये सथापना की गई थी यह लड़ग कार्णवालिस ने 1793 में इसको बनाया था और इसकी इंतरगध जह सकतियों का प्लाइब इन्हों में बताे मित्लाइब कि बहुत सारे सक्तियों को जो अलग अलग पद होता था उनके हाथ में सौप देना कि हाँ भी या ये आप ये काम करो आप ये काम करो इसको बोलते हैं सक्तियों का पर्थक करण सिद्धान्द ऐसा नहीं हो कि सारी कि सारी पावर जो है सिर्फ एक आदमी के हाथ में हो तो जब अस्थानिय अस्थाई बंदोबस की बात करेगा तो लाड कारणवालिश का नाम आएगा 1793 में और अस्थाई स्वसासन की जब बात करेगा तो यह लाड रिपन की बात आएगी और यह इंट्रोडीज़ वा था 1882 में ठीक है अस्थानिय स्वसासन के अंतरकत क्या हु अस्थानिय स्वसासन मतलब अस्थान के हिसाब से स्वसासन जो वहां के लोग थे उसको डील कर लेंगे सारा का सारा जो वर्क लोड होगा वो जो गवर्नर है उसके हाथ में नहीं होगा आगे देखते हैं अब हम देखते हैं कि श्वतंत्रता प्राप्ती के बाद भारत में ग्रामीड प्रशाशन का विकास किस किस स्टेप से होके गुजरा ठीक है आपको पता है कि 15 अगस्त 1947 को देश आजाद हुआ श्वतंत्र हुआ और कैबिनेट मिशन 1946 में आया था 1946 में कैबिनेट मिशन के अनुसार जो है श्रमिधान निर्माड करने वाली स्रमिधान सभा का गठन हुआ ठीक है इसके बाद में 9 दिशंबर 1946 में फस्ट बैठक में 206 पर निर्वाचित जो अस्थान थे निर्वाचिन का अस्थान था उसके हिसाब से चुनाव हुआ और आगे चलके फिर इस चीज़ को लेखे काफी कन्फियोजन हुआ था कि ग्राम पंचायत की जो ब्यवस्ता है जो मॉडल है इसको कैसे बनाया जाए तो बहुत लोगों यहके विवस्तार बेड़ंद्र को महते हैं और इस में और पर छो उसके जो 10 सब्सक्राइब में ही होटी है तो चलके हैं यह विल्वाच संगर में आज सशुना जरो टो यह ंंचा om ग्राम पंचायत के धूर विरोधी कौन थे तो आपको लगाना है डाक्टर अमबेड़कर का जो पॉइंट था ये ग्राम पंचायत के संगठन के विजार में नहीं था ठीक है इसके बाद में आगे देखते हैं कि दूसरी सूची जो कि राजय सूची है इसमें रखा गया अस्थानिय सरकार का जो विश्य है ये किसमे था सात्वी अनसूची की दूसरी सूची जो की राजसूची का विश्य था उसमें रखा गया और शमिधान लागो के पश्चात 1952 में सामदाइक विकास कारेकरम का प्राधम भुआ शामदायक विकास कारेकरम को ही ग्रामीड विकास कारेकरम बोलते हैं और यहीं से सुरू होता है आपका यह सेलबस ठीक है? 1952 से ही आपका यह सेलबस अच्छे सुरू होता है और इसके बाद में आपको डीटिल में सारे चीजे पढ़नी है और इस सामुदायक विकास कारेकरम को आप कभी भी कन्फूज मत करना यह ग्रामीड विकास कारेकरम ही है कहीं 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 सामुदायक विकास लेगा कहीं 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 ग्रामीड विकास लेगा तो ग्रामीड विकास जो आपका इस सल्वस है बस यही होने वाला है इसी के अंतर का सारी चीज़ आपको पढ़नी है ओके तो यह वीडियो सेशन यहीं पर खातम होता है और जो इसका PDF है इसको में टेलिग्राम में प्रवाइड करा दूंगा रात के टाइम में लगबग मैं दो-तीन बजे वीडियो बना रहा हूं तो थोड़ी सी आवास दली हो सकती है एनर्जी आपका मेरा जो है लूग दिख सकता है लेकिन आपको इससे कोई फरक नहीं पढ़ना चाहिए आप अपने एनर्जी से चीजों को पढ़िए आप उत्साहित होके पढ़िए दो महीने का वक्त है कि सेलेक्शन लेना है समय बहुत कम है और कंपडिशन बहु इसके बाद में जिसके साथ को लेबरेट किये होते हैं उनका 5 मिनट एड करते हैं तो 15-20 मिनट के बाद में देखता हूं कि एक्चुल में सेसन ही स्टार्ट होता है तो यह 15-20 मिनट में तुम्हें अपना टॉपी की खताम कर दे रहा हूं आप लोग देख रहे होंगे तो ऐसे चैनल से जुड़िए मैंने करहों कि मेरे चैनल से जुड़ो आप जिसकी जिसकी भी चैनल से जुड़ो वह टूदा पॉइंट बात करें क्योंकि समय बहुत कम है कि आपको 50 मिनट में पढ़ना है उम्मिद करता हूं कि यह वीडियो ससन आदे गंटे में लगभग कंप दावलियां होती है यह पढ़ेंगे और यह जो भूम मावन परमाना होता है ना जिसमें खसरा खतोनी और जमावंदी इसके बाद में गज फीट मिलिमेटर जो भी चीज़े होती है इसको हम डिटिल में पढ़ेंगे इसकी प्रैक्टिस भी करेंगे वाइट बोर्ड पे तो मेहनत करते रही है और दोस्तों बात बोलना चाहता हूं कि मॉर्णिंग के टाइम में एक तरह से आपको टॉपिक देता हूं कि यह टॉपिक आज का आपका टॉपिक डे है समझ लो ठीक है जैसा कि आपको उस दिन पर वो टॉपिक खतम ही करना है जैसे आज के दिन मैंने तो दोस्तों तभी लोग मेहनत करते रहो और सेलेक्शन लेलो मिलते अगली वीडियो में जैहिंत